हे गाइस, मैं हूं नेहा, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जरूर चाप की सब्जी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। तो आइए दिखाते हैं आपको चाप की सब्जी हम कैसे बनाते हैं।
तो आज मैं बनाने जा रही हूँ चाप की सब्ज़ी। चाप की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने लिए 500 ग्राम चाप, दो टमाटर, तीन प्याज, छः से सात कलियाँ लहसुन की और एक हरी मिर्च और ये हमारे कुछ टुकड़े हैं काजू के। तो आइए हम बताते हैं आपको चाप की सब्ज़ी हम कैसे बनाते हैं। तो हमारे रेसिपी को पूरा देखें और देख के अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। तो पहले हम चाप को सारे डंडी से अलग कर लेंगे, उसे पीसों में काट देंगे। तो सारे चापों को हमने डंडी से अलग कर ली, इसे अब काटते हैं। अपने सेप के अनुसार काटें, जैसे आपको सेप पसंद है, छोटे बड़ों अपने अनुसार ही काटें। तो इस चाप को हम पीस द्वारा काटते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, चाप को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट ली और गैस ऑन करके हमने कढ़ाई रख दी है। उसमें तेल डाल के कढ़ाई का तेल अभी गर्म हो रहा है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम चाप डालेंगे।
तो ये हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसमें हम चाप डालते हैं। अब तेल हमारा सही से गर्म हो गया है तो थोड़े थोड़े करके इसमें हम चाप डालते हैं। तो ये हमने थोड़े से चाप इसमें डाल दी। अब इसे हल्के हल्के हाथों से हम ऊपर नीचे करके सही से हम पका लेंगे। हमारा चाप बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। तो जैसे कि देख रहे हैं हम इसमें चाप डाल दिए और ये चम्मच के सहायता से हम हल्के हल्के हाथों से इसे हिलाते हुए इसे पका लेंगे। तो हमारा चाप एक साइड से सही से पक चुका है। तो दूसरे साइड पकाने के लिए हम थोड़े थोड़े हल्के हल्के हाथों से इसे हिलाएंगे और पकाएंगे। तो चाप का कलर बिल्कुल परफेक्ट आ चुका है, तो इसे हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। तो ये हमारा चाप और थोड़ा बचे हुए तेल में वापस हम चाप डाल देंगे। तेल हमारा पहले से ही गर्म है, तो बचे हुए चाप को हम वापस इसमें डाल देते हैं। तो ये हमने थोड़े थोड़े करके सारे चाप को इसमें डाल दिए और चाप को जैसे हमने पहले पकाए थे वैसे ही हल्के हल्के हाथों चलाते हुए चाप को हमें पकानी है। ये हमारे मसाले हैं, दो टमाटर, काजू, लहसुन और प्याज और एक हरी मिर्ची से बारीक टुकड़ों में हमने काट ली है। तो जैसे ही हमारा चाप हो जाएगा तो हम चाप को एक उसी वापस उसी कटोरे में हम निकाल लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं चाप हमारा रेडी हो चुका है, तो हम वापस उसी कटोरे में निकाल लेते हैं। तो ये हमारा चाप है, हमने इसे निकाल ली। तो वापस उसी कढ़ाई में हमने प्याज डाल दी। तो जैसे ही हमारा प्याज फ्राई हो जाएगा तो उसमें हम टमाटर डालेंगे और काजू डालेंगे, जब तक हम चाप में अपने मसाले मिला लेते हैं। तो ये दही है, तो दही चाप में हम दो चम्मच दही डाल दिए और ये हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और थोड़े से हम नमक डालेंगे।
और थोड़े आधे चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर भी डालेंगे और चाप को सही तरह से हम मिला देंगे चम्मच के सहायते से। जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है। हमारा प्याज हल्का फ्राई हो चुका है। तो प्याज फ्राई होते ही हम इसमें टमाटर डालेंगे और मिर्ची डालेंगे। तो ये मिर्ची हमने डाल दी और ये हमारा लहसुन है। लहसुन और काजू हम दोनों एक साथ ही डालेंगे। तो ये हमारे काजू के टुकड़े हैं, इसे हमने कढ़ाई में डाल दी। तो जैसे ही हल्का सा फ्राई हो जाता है, उसके बाद इसे ठंडा कर लेंगे। इसे हमें बिल्कुल सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है। तो टमाटर, प्याज और काजू को हम सही से फ्राई कर रहे हैं। जैसे ही हल्का सॉफ्ट हो जाएगा तो इसे हम निकाल लेंगे। तो ये हमारा चाप है जिसमें हमने मसाले डाल दिए और दही डाल दिए और सही से धनिया डालते हुए सही से हमने एक चम्मच चला देंगे। तो ये हम अब चाप को हम मिक्स कर रहे हैं। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें क्योंकि हमारा नमक और ग्रेवी में भी जाएगा, तो नमक इसमें हम कम ही डालेंगे। और ये हमारा गरम मसाला है, तो इसमें आधे चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। तो ये हमारा गरम मसाला हमने डाल दिए। अब चाप को सही से हम मिक्स करते हैं, एक चम्मच के सहायता से सही से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं चाप और मसाले सारे हमारे सही से मिक्स हो चुके हैं। तो इस चाप को हम ढक के आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि सही से चाप और मसाले सारे मिक्स हो जाए। एक प्लेट से इसे ढक के हम साइड में रख देते हैं। ये हमारे जो कढ़ाई मसाले हैं ये भी लगभग रेडी हो चुका है। तो गैस को हम बंद कर देते हैं और मसाले ठंडा होने के लिए हम छोड़ देते हैं। जैसे ही हमारा मसाला ठंडा हो जाएगा तो इसे मिक्सी जार में निकाल लेंगे और मसाले के एक पेस्ट बनाएंगे। तो मसाले हमारे सही से फ्राई हो चुके हैं, काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। इसे एक मिक्सी जार में हम निकाल लेते हैं। तो ये हमारा मिक्सी जार, इसमें मसाले हम निकाल रहे हैं और हल्का सा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद इसका पेस्ट बनाएंगे। थोड़े थोड़े करके साइड से तेल को साइड करते हुए मसाले निकाल लें। तो इसे हम सही से पेस्ट बनाते हैं। तो ये हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी बारीकी पिसी हुई है। और हमारा इसमें तेल अभी थोड़ा सा बचा हुआ था, वापस उसी कढ़ाई में दो चम्मच और हम तेल डालते हैं। और तेल डालने के बाद इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं तेल हमारा सही से गर्म हो चुका है, तो इसमें हम जीरा डालते हैं। तो ये हमारे एक चम्मच जीरा, जीरा जैसे चटकने लगेगा उसके बाद कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। एक दालचीनी, दो लौंग, एक बड़ी इलायची। तीन मसालों को हम गरम तेल में डालते हैं। तो जैसे ही हमारा मसाला ये सारा तीनों गरम हो चुका है, उसके बाद इसमें मसाले डालेंगे जो हमने अभी पीस के रखा था। तो ये हमारा पिसा हुआ मसाला है टमाटर वाली। तो इसे सही से हम चम्मच की सहायता से निकाल लेंगे और कढ़ाई में वापस डाल देंगे। तो हमने सारे मसालों को एक साथ ही मिला दी। अब इसमें हम सूखे मसाले डालते हैं।
तो सूखे मसाले में आधे चम्मच हमें हल्दी लेनी है और एक चम्मच लेनी है मिर्ची पाउडर और आधे चम्मच हमें लेनी है गरम मसाले। और ये हमारा धनिया पाउडर एक चम्मच। सारे मसाले को एक साथ ही मिक्स कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मसाला हमारा मिक्स हो रहा है। तो मसाले के हम ढक के पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। सारे मसाले हमने सही से मिक्स कर दी। इसे ढक देते हैं। ढक के हम पाँच मिनट के लिए इसे धीमी आंच पे फ्राई करेंगे। तो जैसे कि देख रहे हैं हमारा मसाला फ्राई हो रहा है। तो बीच में ढक्कन हटा के इसे देख लें ताकि मसाला चिपके ना और वापस एक बार मसाले, सारे मसाले को एक साथ मिला दें। तो हमने मसाले को सही से मिला दी। जैसे कि आप देख रहे हैं मसाले हमारा अभी फ्राई नहीं हुआ है, अभी थोड़ा सा और फ्राई होगा तो वापस इसे मिला के हम ढक देते हैं। तो ये हम सही से मसाले को मिक्स कर ली और वापस इसे ढक्कन से ढक देते हैं। तो दस मिनट बाद फिर इसे देखेंगे। हम मसाले, चाप के मसाले कम से कम पंद्रह मिनट फ्राई होनी चाहिए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं हल्के हल्के फ्राई होते हुए मसाले से हमारे साइड साइड से तेल नज़र आ रही है। तो ये हमारा है गरम मसाला और ये है हमारा फूड कलर। तो चाप में फूड कलर डालना ज़रूरी होता है क्योंकि थोड़ा सा फूड कलर डालने से कलर इसका अच्छा आता है। तो हमने इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल दिए और सही से मसाले को मिक्स कर दिए। और ये हमारा चाप और मसाला सारा एक साथ कढ़ाई में मिक्स हो चुका है। तो इसे ढक के और हम दो मिनट के लिए पकने देंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, नमक हमने पहले भी डाला था इसमें तो नमक अपने आप स्वाद अनुसार ही डालें। हमने ढक दिया सब्ज़ी को और हमारा सब्ज़ी अभी दो मिनट के लिए और पकेगा। और ये है हमारा गरम मसाला। तो सब्ज़ी जैसे कि आप देख रहे हैं, हमारा सब्ज़ी लगभग रेडी हो ही चुका है। तो आपको निकाल के दिखाते हैं कि हमारी सब्ज़ी कैसी बनी है। बाकी सब्ज़ी में, सब्ज़ी को उतारने टाइम डेढ़ चम्मच इसमें घी डालें। घी डालने से स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। तो ये हमारा सब्ज़ी रेडी हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है। तो ये हमने एक छोटे से कटोरी में सब्ज़ी को निकाल ली। तो प्लीज़ आप देखकर बताएँ सब्ज़ी कैसा बना है। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।